गुड मॉर्निंग नमस्कार स्वागता आपका हमारे चैनल जिये सेस्टड़ी 94 में और दोस्तों में तो दोस्तों आज हम बात करेंगे उत्रा खंड के बारे में जो उत्रा खंड में एक नैच्रल डिजास्टर आया है जिस वज़े से दोस्तों तकरीबन डेड़ सो लोग इस दिन जिस तरशे बारिस के मौसम में तमाम देश के कई ऐसे छित्र हैं जो बह जाते हैं बिहार में अशाम में और महारास्टा के कई ऐसे जिले हैं जो बार की चपेट में आने के बाद पूरी तरशे किसानों के फसल किसानों के घर तहस नहस हो जाते हैं ये कोई नई घटन नहीं है हर साल ये घटनाएं घटती ही रहती है पकेन सरकार और राजसरकारों के दोरा हर बार आश्वासन दिया जाता है कि इस बार हम मजबूती के साथ आप लोगों के साथ खड़े हैं इसका बिवस्ता हम अच्छे तरीके से करेंगे पर दोस्तों फिर एक साल आता है फिर मिलती है कि कुछ लोग लापता हो गए आपको याद हो कहा है साथ 2011 अदश में एक नेच्रल डिजस्टर आये था उत्राखन में जहां बद्रिनाज जी हैं जहां पे लाखों लोग बह गए थें गायब हो गए थें तो उसके बाद सरकार ने आश्वासन दिया था कि हम पुक तरीके से घरती चली जा रही है जो की काफी हासे असपद और निरासा जनक बिशा है हमारे देश में चलते हैं दोस्तों आगे देखते हैं इस रभी बार सुबह कोई साड़े दस बचे उत्रा खंड के चमोली जिले में नंदा देवी परत माला का ग्लेशियर यानि हिमनद तेजी से नीचे फिसला उस्री गंगा नदी में गिरा इससे नदी के जलस्तर में अचानक उच्छाल आना ही था देखते ही देखते है रेडी गाओं के पास चल रहे छोटे से बिजली सहियत में तबाही थी और उसका असर पांच किलो मिटर के दारे में बहने वाली धोली गंगा पर भी पड़ा वह भी निर्माला अधीन एंटी पीसी का पूरा प्रोजेक्ट तबाह हो गया कई धोस्त हो गए और कई गाओं से संपर्क तूट गया दोजा तेरा की केदार नात्रासदी के बाद देखिए जो घटनाए घटी थी दोजा तेरा में होगा था माहफ क अखुई वहां के निवासी 2019 में हाई कोट गये थे कि पर्रा वरंडी ये द्रष्टी से इतने संग्विदन सील इलाके में बिजली पर्योजना की आड़ में जो अवैद खनन हो रहा है वाद तबाही आला सकता है तो आप देश सकते हैं इसके पीछे कौन लोग जमेदार है जब लोगों ने PIR Public Interest Litigation फाइल किया था उसके बाद भी चाहे हाई कोट चाहे सुप्रीम कोट उनका नहीं सुना गया और जो सरकारे थी जो राज्य सरकारे कहां थी वो चंद पैसों के खातिर दोस्तों बड़ी-बडी कंपणियों को जमीने लीज़्पर दे देती हैं वो एक बार भी नहीं सुचती हैं की उस खनन से उस सोसर से उस जमीन के वहाँ के लोगों के जीवन पर क्या अफर पड़ेगा वहाँ के रहने लोग का जीवन कितना प्र जारावार हाथसा हो गया है इस तबाही नहीं असपस्ट कर दिया है कि हमें अभी अपने जल प्राण कहलाने वाले ग्लेशियरों के बारे में सतत अध्यन और नियमित आकलन की सक्त जरूरत है यदि नीती आएक दौरा तीन साल पहले तैयार जल संग्रक्शन पर बनी रिपोर जाएंगे इसके चलते नदियों में पानी बढ़ेगा और उसके पहड़ाम सुरूप जहां एक तरफ कई नगर गाउं जलमगन हो जाएंगे वहीं धरती के बढ़ते ताक्मान को थामने वाली ओजोन परत के नस्ट होने से सूखे बार के समस्या बढ़ेगी चली अभी आज जो इस्तती है हिमाला का धिरे धिरे जो है गलेसियर फट रहा है पिघल ला है तो क्या है नदियों का जो पानी है उफान में आएगा फिर इनी नदियों का पानी समंदर में जाएगा फिर समंदर का पानी का जो इस तरह बढ़ेगा जो छोटे मोटे दीप हैं जो छोटे मो में रहेंगी जहां पर पानी नहीं रहेगा जब हमाला का गलेशियर ही पिखल लियागा तो क्या होगा उसके बाद आप देखेंगे कि एक ओजोन संकट हमारे सामने आएगा तमाम तरह के जीव जन तुजू है वो अचानक बिलुप्त होने लगेंगे इसका सिधा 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 गलेशियर है और यह हमारे लिए जीवन प्राण है यदि ऐसे ही पिखलते रहे तो दोस्तों वो इस्तिती दूर नहीं वो दिन दूर नहीं जब हमारे देश में नालों के शमान नालों में चलिए पानी तो है जहां से भी अवसेस पानी है पर नदियों में कुछ भी नहीं चीज कभी कबार बैट के सोचा करिए बिचार भी मस किया करिए कि हमारे पिर्थवी पे हमारे ग्रह पे सारी चीजें ब्याप्त हैं पर उनके संकर्ण के लिए कोई योजना नहीं है कुछ योजनाएं हैं तो बस पब्लिक को लूटने के लिए इपहला जगह हम पैसा लगा रहे हैं बड़े बड़े उद्धान में पर योजनाओं में लगा रहे हैं जिसे जल संकर्ण कर दूर किया जा सके वन्यजियों का विकास हो सके उनके संकर्ण की बात हो सके पर दोस्तों ये सब बेफ़जूल है या मंगल गरह पे कुछ नहीं वहां पे तमाम तरह के जांच पार ये प्रिथवी वासियों के लिए अप्मान की बात है यदि यही स्तती रही तो आने वाले जो जनरेशन उनके लिए एक बिशेर हैगा कि भाई पहले नदियां हुआ करती तिन में पानी हुआ करता था फिर वो भी जांच का बिशेर बनेगा सोध होगा कभी कबार कुछ मूवीज आप देखते होंगे जैसे एकस्पेक्ट करता है कि 2050-2060 कैसा होगा न कहीं पेड न पोधे सब चीजें टेखनिकली कोई सांस ले रहा है पीछे गया सिलिंडर बांध गे तो यह जो एकस्पेक्ट किया जा रहा ही होगा क्योंकि जिस तेजी से हम परवरण को दूशित कर रहा है यह इस्तिती रही तो दोस्तों वो दिन दूर नहीं जो हम कलपना कर रहे थे वो जीवन हमें जीना पड़ेगा राज्य के कुल छेतरफल का 20 फीसदी इन से आच्छादित है इन ग्लेशियरों से निकलने वाला जल देश की एक बड़ी हिस्से की खेती पीने के पानी उधोग बिजली परटनादी के लिए एक मात श्रोत है जाहिर ग्लेशियरों के साथ कोई भी छेरचार देश के परवरनी समाजिक आर्थिक और सामरिक संकट का कारक बन सकता है इसलिए 2010 में ततकालिन मुख्यमंती रमेश पोकरियाल निसंक निराज में सुनो और ग्लेशियर प्राधिकरण के गठन की पहल कीती उन्होंने इसलिए निर्देशन में सुनो और एवलांच स्टडीज एस्टैबिलिस्मेंट चंडीगड़ा और देहरादून के भी वाडिया इंस्टिटूट आफ हिमाला स्टडीज के सहयोग से ऐसे प्राधिकरण के गठन के प्रक्रिया भी प्रारम कर दी थी दुर्भाग से उनके मुख मंतरी पद से हटने के बाद इस महत्वा कांची पर योजना को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया तो हमारे यहां क्या आने भी या जो आप पर योजना स्टार्ट करें हम उसमें पैसा क्यों लगाएं क्योंकि कल को नाम होगा कि भी या इसका सिलान्यास फलारने ब्यक्ति ने किया था इन्हों ने किया था तो वो हम सम्मान वो क्रेडिट किसी दूसरे ब्यक्ति को क्यों द तो आपसी जो वर्चस की लडाई है उसमें दोस्तों पिर्थिवी देश जीव जन्तों को बहुत बड़ा नुक्षान होता आ रहा है और होता रहेगा यदि यही स्थिभर करा रही हिमाला की हिमाचित चोटियों पर बर्फ के वे 20 साल पिंड जो कम से कम 3 फुट मोटे और 2 कि मिटर तक लंबे हो हिमनद या ग्लेशियर कहलाते हैं जिस तरह पानी नदी में पानी धलान की और बहता वैसा हिमनद भी नीचे की और खिसकते हैं हिमाला छित में साल में करीब 300 दिन कम से कम 8 घंटे तेज धूप रहती है जाहिर थोड़ी बहुत गर्भी में हिमनद पिग पर गटित अंतरास्टी पैनल IPCC ने दावा किया था कि बढ़ते तापमान के चलती संभव के 235 तक हिमाला के ग्लेशियर का नामों निसान मिट जाए अब सूचिए ठंडी में यदि ग्लेशियर पिघला है फटरा तो बहुत बड़ी समस्या हमारे देश के लिए हमारे प्र पूरी जगत अंतरास्टी भी से उस पे दोस्तों किसी का ध्यान नहीं जा रहा है जिनका जाए भी रहा है तो वो इसको दर किनार कर दे रहा है पेरी समझोता इतना बढ़िया था जो प्रत्वी के लिए खास तोर पर था ग्लोबल वार्मिंग के लिए था पर दोस्तों अम उनके जो बाइडेन आये वो कहें कि नहीं भी या हम दुबारा उस चीज में इन्वेस्मेंट करेंगे दुबारा इस चीज को दुनिया के सामने लाएंगे जो कि बहुत अच्छी पहल है इसके वे प्रीज फ्रांस के एक संस्ता ने उपगरज चित्रों के माध्म से दावा इस दल ने पचीज बड़े गलेशरों को लेकर डेट सो साल की आकडों को खंगाला और पाय के हिमाले में गलेशरों के पीछे खिसकनी का सिलसला काफी फुराना और बीते कुछ सालां को दुरान इसमें कोई बड़ा बदलाव नहीं देखने को मिला इस दल ने इस आसंका को भी निर्मूल माना की जल्दी गलेशर लुप्थ हो जाएंगे और भारत में कयामत आजाएगी IPCC ने इन बिटनिस कर्सों पर कोई सफाई नहीं दी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जब देखिए बड़ी बड़ी जो कमपनिया हैं वो ऐसे स्थान का चुनाव करती हैं जहां पर उसे कोई समस्या ना हो जहां पर जल की पूरती हो सके एक अच्छा स्थान विशेश हो और ऐसे जगहों का चुनाव करती हैं जहां पर एक बड़ी अबादी बसी हुई है फिर वहाँ पर खनन करेंगे उसके बाद उस जमीन को उस जगां को पूरी तरह से प्रदूसित कर देंगे और पहले वह आस्वासन देंगे राज्य को भी सर बेज़ेंगे कि जब हम अपने कमपनी का निर्माल करेंगे तो वहाँ पर होस्वीटल खोले वहाँ के जो वनवासी हैं जो जन जाती हैं उनके बच्चों के लिए अच्छे सुच्छा का बेवस्था करेंगे पर दोस्तों ही सब ढखोसला पेड़ पौधे लगाएंगे जितना हम काटिंगों इस से दूबना पेड़ पौधे लगाएंगे पर यह वास्ति विकता है असल में तभी एक ग्लेशियर के बिस्तार गलन गती आदी पर समगर विचार नहीं किया गया और हम उत्तरी धुरू को लेकर पस्यमी देशों के सिधान्त के ही हमाले पर लाओ कर अध्धन कर रहे हैं इसके बाद भी हम विचार करें तो पाइंग के हमाले परुत स्रिंखला कि उन इलाकों में ग्लेशियर ज्यादा प्रभावित हुएं जहां मानो दखल ज्यादा हुआ है सनद रहे कि अभी तक अवरेस्ट की चोटी पर तीन हजार से धिक परवतार होई जंडे गाड़ चुके हैं अन्य परवतार परुत मालाओं पर पहुंचने वालों की संख्या अभी हजारों में ये परवतार होई अपने पीछे कच्रे का भंडा छोड़ कर आते हैं इस बेजा चहल कदमी से ही ग्लेशियर शिमट रहे हैं का जा सकता कि ग्लोबल नहीं लोकल वाविंग का नतीजा है यह बाद भी स्युकार करने हुए कि ग्लेशियरों के करीब बन रह जल बिदुत परियोजनाओं के लिए हो रही तूर फूर से हिम परवत प्रभावित हो रहे हैं ग्लेशियर उतने ही जरूरी है जितनी साफ हवा या पानी लेगिन अभी तक हम ग्लेशियर की रहशियों को जान नहीं पाये हैं कुछ वज्ञानकों का तो यह भी कहना कि जोर कड़ी को तयार किया जा सके इसी फिराक में ग्लेशियर पी घलने का सोर होता है आसनकाओं के निर्मूलन का एक अही तरीका है कि ग्लेशियर अध्यन के लिए अधिकार संपन प्रादिकर्ण का गठन किया जा जिसका संचना किंद के हाथों में हो तो आज के लिए इतन ही नवशकर धन्निमादू